शाखे बलहसन की लगतार दूसरे शतक और लिटन दस के साथ उनकी शतकी साज़िदारी से बांगलादेश ने वल्लकप के लीग माच में वेस्ट इंडीस को साथ विक्ट से हरा दिया इस जीत के साथ बांगलादेश ने सेमी फाइनल में पहुँचने की उम्मीदें जिन्दा रखी है कैसे बांगलादेश ने मारी बाजी पड़ी माच की दस बड़ी बाते नमबर एक बांगलादेश ने टॉस जीत कर वेस्ट इंडीस को पहले बल्लिबाजी का नियोता दिया वेस्ट इंडीस की शुरवाद बहत खराब रही अक्रामक बल्लिबाज क्रिस गेल खाता खोले बिना आउट हो गए उन्हें तेज गेंदबास सेफुदीन ने विकेट की पर मुश्फिकूर रहीम की हाथों कैच करवा दिया नमबर दू, लुईस और होप ने इसके बाद पारी को सवारा इन दोनों ने दूसरे विकेट के लिए 116 रनों की साज़ेडारी की लुईस 70 रनों की पारी खेलने के बाद आउट हो गए नमबर त्रीन, निकोलास पूरण कुछ खास नहीं कर सके वो सर्फ 25 रन बना कर शाक्यव अलहसन का शिकार हो गए नमबर चार, मिडल ओडर में दो जटकी के बाद हैट मायर और होप ने फिर से पारी को संभालने की कोशिश की इन दोनों ने चौते विकेट के लिए 83 रनों की साज़ेडारी की नमबर पाच, हाफ सेंचुरी बनाने के बाद हैट मेयर आउट हो गए जबकि होप सिर्फ चार रनों से सेंचुरी बनाने से चुक गए उन्होंने 121 गेंदू पर 96 रन बनाए वेस्ट इंडीज ने 50 ओवर में 8 विकेट के नुकसाल पर 321 रन बनाए नमबर छे, जबाप में बांगलादेश को उपनर तमीम इकबाल और सोमे सरकार ने अच्छी शुरवात दी इन दोनोंने पहले विकेट लिए 52 रनों की साज़दारी की नोवे ओवर में सरकार आउट हो गए नमबर साथ, इसके बाद शाकिब अलहसन और तमीम इकबाल ने दूसरे विकेट के लिए 99 रनों की साज़दारी की तमीम इकबाल दो रनों से अपना अर्ध शतक बनाने से चूप गए दो ओवर की बाद ही बांगलादेश को एक और जटका लग गया 133 के स्कोर पर बांगलादेश के तीन विकेट गिर गए नमबर आठ, शाकिब अलहसन और लटन दास ने इसके बाद रनों की जड़ी लगा दी इन दोनोंने चौथे विकेट के लिए 189 रनों की नाबास साज़दारी की नमबर नौ, बांगलादेश को अंतें 15 ओवर में जीत के लिए 79 रनों की दरकार थी लटन ने 38 वे ओवर में ग्रैबियल पर लगाता 3-6 से 24 रन जोड़े दोसके बाद टीम को लक्षी हासल करनी में ज्यादा परिशानी नहीं हुई नमबर दस, शाकिप ने 124 सरवनों की पारी खेली जबकिदास ने 94 रन बना कर 42 वे ओवर में ही बांगलादेश को धमाके दार जीत दी